को गांधीनगर, जहां पर ऊर्जा निवेशक समिट को संबोधित कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
सात सौ मिलियन यानी सात करोड़ घर बना रहे हैं। ये दुनिया के कई देशों की आबादी से भी ज्यादा है। सरकार के पिछले दो टर्म में हमने इसमें से चार सौ मिलियन यानी चार करोड़ घर बना चुके हैं और तीसरे टर्म में हमारी सरकार ने तीन सौ मिलियन यानी तीन करोड़ नए घर बनाने का काम शुरू भी कर दिया है। बीते सौ दिनों में भारत में बारह नए इंडस्ट्रियल सिटीज बनाने का फैसला किया गया है। बीते सौ दिनों में आठ high speed road corridor projects approve किए गए हैं। बीते सौ दिनों में पंद्रह से ज्यादा नई made in India semi high speed Vande Bharat train launch की गई है। हमने रिसर्च को प्रमोट करने के लिए भी वन ट्रिलियन रुपीस का रिसर्च फंड बनाया है। हमने इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए भी अनेक इनिशिएटिव्स अनाउंस किए हैं। हमारा लक्ष्य हाई परफॉर्मेंस बायो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने का है और ये भविष्य इसी से जुड़ा रहने वाला है। इसके लिए बायो ई थ्री पॉलिसी को भी मंजूरी दी गई है। साथियों, बीते हंड्रेड डेज में ग्रीन एनर्जी के लिए भी कई बड़े फैसले लिए गए हैं। हमें ऑफशोर विंड एनर्जी प्रोजेक्ट्स के लिए वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम की शुरुआत की गई है। इस पर हम सात हज़ार करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करने जाते हैं। भारत आने वाले समय में इकतीस हज़ार मेगावाट हाइड्रो पावर जनरेट करने के लिए भी काम कर रहा है। इसके लिए बारह हज़ार करोड़ रुपए से अधिक अप्रूव किए गए हैं। साथियों, भारत की डाइवर्सिटी, भारत की स्केल, भारत की कैपेसिटी, भारत का पोटेंशियल, भारत की परफॉर्मेंस, ये सब यूनिक है। इसलिए मैं कहता हूं, Indian solutions for global application.
इस बात को दुनिया भी भली भांति समझ रही है। आज भारतीयों को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को लगता है कि भारत ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बेस्ट बेट है। आप देखिए, इस महीने की शुरुआत में ही ग्लोबल फिनटेक फेस्ट का आयोजन हुआ। इसके बाद फर्स्ट सोलर इंटरनेशनल फेस्टिवल में दुनिया भर से लोग शामिल हुए। फिर ग्लोबल सेमीकंडक्टर समिट में दुनिया के कोने कोने से लोग भारत आए। इसी दौरान भारत ने सिविल एविएशन पर एशिया पैसिफिक मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस के आयोजन का दायित्व निभाया। और अब आज यहां हम ग्रीन एनर्जी के फ्यूचर पर चर्चा के लिए जुटे हैं। फ्रेंड्स, मेरे लिए ये बहुत सुखद संयोग है कि गुजरात की जिस धरती पर श्वेत क्रांति, मिल्क रिवॉल्यूशन का उदय।